नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Drishti IAS की इस नई वीडियो में। मेरा नाम है मनीष। आपको याद होगा कुछ दिन पहले हमने आप लोगों के लिए एक सीरीज की शुरुआत की थी जिसका नाम था Recap 2023, जिसमें वर्ष 2023 की तमाम घटनाओं को समेटने का प्रयास हमने कुछ सेगमेंट्स के अंतर्गत किया था। अब हम आपका रिवीजन करवाने के लिए एक और प्रोग्राम लेकर के आए हैं जिसका नाम है Recap 2023 क्विज। इसमें हम उन टॉपिक से संबंधित कुछ प्रश्नों को लेकर के आए हैं ताकि आपका रिविजन बहुत तेजी से हो सके। तो कुछ प्रश्नों से ही शुरुआत करते हैं इस प्रोग्राम की। आज के जो प्रश्न होंगे वो महत्वपूर्ण सूचकांक और रिपोर्ट से संबंधित होंगे। आज का पहला प्रश्न देखते हैं। Recap 2023 में इन सभी टॉपिक्स पर विस्तार से चर्चा हो चुकी है। अब हम सामान्य तौर से रिवीजन करवाने के लिए आपका आए हैं। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपका पहला कथन है, इसे विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। और दूसरा कथन है, वर्ष 2023 के सूचकांक में भारत को बयालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? आपके ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों सही है, न तो एक सही है और न तो दो सही है। इसका जो सही उत्तर है वो बी है, यानी केवल दो सही है। वर्ष 2023 के सूचकांक में भारत को बयालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। इसकी थोड़ी व्याख्या देखते हैं और व्याख्या ये है, सबसे पहले हमारे लिए जानना जरूरी है कि ये सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो ये सूचकांक जारी किया जाता है यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा जारी किया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? अर्थव्यवस्था में बौद्धिक संपदा ढांचे का मूल्यांकन करना इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य है और इसके अंतर्गत ये 50 अद्वितीय संकेतकों का इस्तेमाल करता है। 55 प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में भारत को वर्ष 2023 में बयालीसवां स्थान इसके अंतर्गत हासिल हुआ है। वहीं पहला, दूसरा और तीसरा स्थान क्रमशः यूएस, यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस ने प्राप्त किया है। हम आगे बढ़ें इससे पहले आपके लिए एक सूचना है। इस गणतंत्र दिवस पर हम आपके लिए एक उपहार लेकर के आए हैं। ये उपहार क्या है? दृष्टि लर्निंग ऐप पर उपलब्ध सभी ऑनलाइन पेन ड्राइव कोर्सेज और टेस्ट सीरीज पर आपको 21 से 25 जनवरी तक 20 से 50% का डिस्काउंट दिया जाएगा। इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए आपके लिए जरूरी है कि आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और वहां अपने आप को एनरोल करा करके इस सुविधा का लाभ उठाइए। साथ ही अधिक जानकारी के लिए आप इन नंबरों पर कॉल भी कर सकते हैं। साथ ही आपके लिए एक और उपहार है, ISGS foundation course live online जो क्लासेस हैं उसके अंतर्गत भी आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यमों में 40% की छूट दी गई है और ये कोर्स आपको मात्र साठ हजार रुपए में उपलब्ध होगा। साथ ही आप इसका पूरी तरह से लाभ उठा सकें इसके लिए आप चार किस्तों में ये भुगतान करा सकते हैं। पहली और दूसरी किस्त बीस बीस हजार रुपए की होगी और तीसरी और चौथी किस्त जो होगी वो पंद्रह पंद्रह हजार रुपए की होगी। साथ ही आप इन नंबरों पर कॉल कर कर सकते हैं और इसके बारे में अधिक जानकारी हासिल करा सकते हैं और इस कोर्स का भी लाभ उठा सकते हैं।
अपने अगले, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है? वह वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट एक द्विवार्षिक रिपोर्ट है और दूसरा कथन है वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट 2023 में भारत ने 101वां स्थान प्राप्त किया है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? आपके ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और न ही दो। इसका सही उत्तर है डी, यानी न तो एक और न ही दो। इसके बारे में भी थोड़ी विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हमारे लिए जरूरी है कि ये सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है। वैश्विक खुशहाली सूचकांक जारी किया जाता है United Nation Sustainable Development Solutions Network द्वारा। प्रकाशन कब किया जाता है? प्रकाशन हर वर्ष दिया जाता है, जबकि स्टेटमेंट में यह दिया गया था कि द्विवार्षिक प्रकाशन होता है, तो इसका प्रकाशन हर वर्ष होता है। कब होता है? 20 मार्च के आसपास अंतर्राष्ट्रीय खुशहाली दिवस के हिस्से के रूप में इसको प्रकाशित किया जाता है। भारत को वर्ष 2023 में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? 137 देशों में 126वां स्थान प्राप्त हुआ है। वैश्विक खुशहाली सूचकांक में प्रमुख रूप से छह संकेतकों का इस्तेमाल किया जाता है। कौन से संकेतक हैं? सामाजिक सहयोग, आय, स्वास्थ्य, स्वतंत्रता, उदारता और भ्रष्टाचार की अनुपस्थिति। इस साल की जो रिपोर्ट है उसमें पहला स्थान फिनलैंड ने प्राप्त किया है, दूसरा स्थान डेनमार्क ने प्राप्त किया है और तीसरा स्थान आइसलैंड ने प्राप्त किया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़, बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। इसमें कुछ सूचकांक दिए गए हैं और वर्ष 2023 की रिपोर्ट में उन सूचकांकों में भारत ने कौन सा स्थान किया हासिल किया है, भारत की क्या रैंकिंग है, वो आपको युग्मों को मिलाना है। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023, इसमें 144वीं रैंक भारत ने हासिल की है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 भारत की रैंक 13, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 भारत की रैंक 46। उपर्युक्त में से कितने युग्म सुमेलित हैं, यानी सही सुमेलित हैं? आपको ये बताना है कि कितने सुमेलित हैं, ये नहीं बताना कि कौन सा सुमेलित है। या तो आपके ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई भी नहीं। इसका जो सही उत्तर है वो सही उत्तर है ए, यानी केवल एक ही सुमेलित है। इसकी थोड़ी व्याख्या अगर आप देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि कौन सा सुमेलित है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक आप जानते हैं कि प्रत्येक वर्ष रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा जारी किया जाता है और भारत को वर्ष 2023 की रैंकिंग में 180 देशों में 161वां स्थान इसके अंतर्गत प्राप्त हुआ है। वहीं वैश्विक आतंकवाद सूचकांक एक थिंक टैंक है, Institute for Economics and Peace द्वारा जारी किया जाता है और भारत को इसमें तेरहवां स्थान हासिल हुआ है वर्ष 2023 की रैंकिंग में। इसी तरह से वैश्विक नवाचार सूचकांक।
इनोवेशन से संबंधित जो इंडेक्स है ये विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा जारी किया जाता है और वर्ष 2023 में 132 देशों में से भारत को 40वां स्थान प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं। आज के इस क्विज की एक खास बात यह है कि आपको केवल तीन प्रश्नों के ही उत्तर बताए जाएंगे, जबकि दो प्रश्नों के उत्तर जो अभी आपके सामने आने वाले हैं ये आपको खुद देने हैं। उस Recap 2023 के प्रोग्राम को विस्तार से देख करके आप इन प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं, तो आपका रिवीजन भी अच्छी तरह से हो जाएगा। प्रश्न क्या है? वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला आपका कथन है, यह आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा जारी किया जाता है। दूसरा कथन है, इसके अनुसार भारत की जीडीपी वृद्धि दर 2023-24 में 6.3% अनुमानित है। आपके ऑप्शंस क्या हैं? उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? ऑप्शंस क्या हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और न तो दो। इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताना है और साथ ही मदद लेने के लिए आप Recap 2023 का जो हमारा प्रोग्राम है महत्वपूर्ण सूचकांक और रिपोर्ट से संबंधित, उसे देख सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न क्या है? स्टेट ऑफ इंडियाज बर्ड्स 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपका पहला कथन है, यह भारत में 13 सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों के संयुक्त प्रयास से जारी किया गया है। साथ ही दूसरा कथन है, इसके अनुसार भारतीय मोर की संख्या और क्षेत्र विस्तार यानी फैलाव दोनों में कमी दर्ज की गई है। आपका प्रश्न क्या होगा? उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? ऑप्शंस क्या है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है और इसकी मदद के लिए भी आप हमारा Recap 2023 प्रोग्राम जो सूचकांक और रिपोर्ट से संबंधित है उसे देख सकते हैं। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।